नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Easy Naukri YouTube चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2021 ke sabhi puraskar, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, लेटेस्ट अपडेट है, वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे the JCB prize for literature प्रदान किया गया है? तो दोस्तों ये प्रदान किया गया है एम मुकुंदन को। इनकी दोस्तों बुक देख सकते हैं, दिल्ली ए सोलेको, जो कि एक मलयालम लैंग्वेज में लिखी गई है और इसी बुक के लिए एम मुकुंदन को दोस्तों the JCB prize for literature का अवार्ड दिया गया। ये आपको ध्यान में रखना है। इसमें दोस्तों कैश राशि दी जाएगी 25 लाख की। और आपको ये भी ध्यान में रखना है, ये जो बुक है जो कि मलयालम लैंग्वेज में लिखी गई है, इसे जो ट्रांसलेट किया है वो किया है फातिमा ईवी एंड नंद नंदन कुमार। ये भी आपको ध्यान में रखना है, नंदा कुमार। तो दोस्तों ये था JCB prize for literature M Mukundan को ये दिया गया। किस बुक के लिए बता चुका हूं मैं आपको। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगर आप पहली बार हमारे Easy Naukri YouTube चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ के साथ बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर होती रहे, लाइक होती रहे। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आ रही है, लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। और दोस्तों अगर इस वीडियो की Pdf फाइल लेना चाहते हैं, वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, हमारे टेलीग्राम चैनल का, साथ के साथ Easy Naukri app का, दोनों से आप इसकी Pdf डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार प्रदान किया गया? तो दोस्तों ये प्रदान किया गया नव अग्रवाल और विहान को, दोनों को, यानी कि दोनों जो कि विहान 17 साल के हैं और नव अग्रवाल 14 साल के हैं, दोनों को ये पुरस्कार दिया गया। ये पुरस्कार का नाम है इंटरनेशनल चिल्ड्रंस पीस प्राइज 2021। ये आपको ध्यान में रखना, पूछा जा सकता है एग्जाम में। इनका एक इनिशिएटिव था जिसका नाम है वन स्टेप ग्रीन, और इसी के लिए इन्हें दोस्तों विहान और नव अग्रवाल को इंटरनेशनल चिल्ड्रन का पीस प्राइज पुरस्कार दिया गया। ये आपको ध्यान में रखना है। किस संस्था द्वारा दिया जाता है दोस्तों? नीदरलैंड की एक संस्था है जिसका नाम है किड्स राइट्स ऑर्गेनाइजेशन, उसके द्वारा ये दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किस देश ने अपना पहला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप, पुरुष विश्व कप 2021 जीता? तो दोस्तों ये जीत लिया ऑस्ट्रेलिया देश ने, जो कि यूएई में, यूएई एंड ओमान में आयोजित हुए थे दोस्तों। और ये जो वर्ल्ड कप जीता टी ट्वेंटी का, ये पहली बार जीता ऑस्ट्रेलिया ने। किसे हराकर? न्यूजीलैंड को हराकर ये जीता। ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसमें जो मैन ऑफ द मैच रहे थे फाइनल में, मिशेल मार्श रहे थे ऑस्ट्रेलिया के। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किसने पेरिस का टेनिस सैंतीसवां मास्टर टाइटल 2021 जीत लिया है? तो दोस्तों ये जीत लिया है नोवाक जोकोविक ने, जो कि सर्बिया से बिलोंग करते हैं। उन्होंने टेनिस का सैंतीसवां मास्टर टाइटल जीत लिया है। किसे हराकर दोस्तों? डैनियल मेडवेडेव को हराकर, जो कि रशिया से बिलोंग करते हैं। और दोस्तों आपको ये भी ध्यान में रखना है, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन के प्रेसिडेंट कौन है? वो है डेविड हगार्टी। और दोस्तों ये जो जीता है खिताब, खिताब का नाम है सैंतीस मास्टर टाइटल एट पेरिस, जो कि पेरिस में फ्रांस की राजधानी में आयोजित हुआ था। नोवाक जोकोविक जो कि सर्बिया से बिलोंग करते हैं, उन्होंने ये खिताब जीता। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी में तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2021 दिया गया? तो दोस्तों ये दिया गया जय किशन को, ये आपको ध्यान में रखना है। दोस्तों ये एक ही अवार्ड है जो इन्हें दिया गया है, तेंजिंग तेंजिंग नॉर्वे जो राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार है। और भी पुरस्कार दिए गए हैं लेकिन कई लोगों को दिए गए हैं, लेकिन अगर लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी की बात करूं तो केवल सिर्फ एक को मिला है। और दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे। ये मिला है जय किशन जी को और इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए पुरस्कार दिया गया। किसके द्वारा? रामनाथ कोविंद जो कि भारत के राष्ट्रपति हैं, उनके द्वारा ये पुरस्कार इन्हें दिया गया। ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किसे बुकर पुरस्कार 2021 दिया गया? Very very important question, very very famous question है, हर बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो 2021 का ये बुकर पुरस्कार है जो कि जीता है डेमन गलगूट ने, ये आपको ध्यान में रखना है। और ये साउथ अफ्रीका से बिलोंग करते हैं, आपको ये भी ध्यान में रखना है किस देश से आते हैं, ये साउथ अफ्रीका देश से आते हैं। इनकी एक बुक है जिसका नाम है द प्रॉमिस, इसके लिए इन्हें बुकर पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया है। तो तीन चीज आपको याद रखनी है, किसे मिला है? डेमन गलगुट को मिला है। किस देश से आते हैं ये? साउथ अफ्रीका से आते हैं। किस बुक के लिए मिला है? द प्रॉमिस बुक के लिए मिला है। ये तीन चीज आपको याद रखनी है, यही आपको एग्जाम में पूछी जाती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2021 में मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों ये किया गया पंजाब विश्वविद्यालय को, पंजाब यूनिवर्सिटी जो कि दोस्तों स्थित है चंडीगढ़ में। ये आपको ध्यान में रखना है, पंजाब यूनिवर्सिटी पंजाब में नहीं दोस्तों, चंडीगढ़ में स्थित, स्थित है दोस्तों। ये आपको ज़रूर याद रखनी है, जो कि 1947 में स्टैब्लिश हुई थी और इस यूनिवर्सिटी का नाम है पंजाब यूनिवर्सिटी, जो कि चंडीगढ़ में स्थित है। और दोस्तों इसी को ही हाल ही में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद या माका ट्रॉफी 2021 से सम्मानित किया गया। ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। विश्व बधिर जूडो चैंपियनशिप 2021 में पहला स्थान किस टीम ने हासिल किया? तो दोस्तों ये वर्ल्ड डीफ जूडो चैंपियनशिप 2021 थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसलिए है दोस्तों क्योंकि ये जो आयोजित हुई थी ये फ्रांस के पेरिस वर्साइल में आयोजित हुई थी और दोस्तों इसमें इंडिया को पहला स्थान हासिल हुआ। इंडिया की जो टीम थी वो जम्मू कश्मीर टीम थी दोस्तों, और इसने साउथ कोरियन टीम को हराकर इसमें पहला स्थान हासिल किया। आपको ये भी याद रखना है दोस्तों, और इसलिए जम्मू कश्मीर टीम इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है आपसे एग्जाम में। इसकी जगह दोस्तों आपको देश भी दे सकता है कि कौन सा देश विश्व बधिर जूडो चैंपियनशिप 2021 में पहला स्थान पे आया है, तो दोस्तों वो आया भारत। ये भी आपको ध्यान में रखना है, साउथ कोरिया टीम को हराकर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस दोपहिया तिपहिया वाहन निर्माता कंपनी को इंडिया ग्रीन एनर्जी अवार्ड 2020 के लिए उत्कृष्ट अक्षय ऊर्जा उपयोगिता श्रेणी में पुरस्कार किया गया? तो दोस्तों ये किया गया टीवीएस को, जो कि दोपहिया तिपहिया वाहन निर्माता है दोस्तों। इसी के लिए दोस्तों टीवीएस मोटर को आउटस्टैंडिंग रिन्यूएबल एनर्जी यूजर के तौर पे चुना गया है। और ये जो अवार्ड का नाम है वो है इंडिया ग्रीन एनर्जी अवार्ड 2020। ये भी आपको ध्यान में रखना है। किसके द्वारा दिया जाता है?
Indian federation of green energy के द्वारा प्रतिवर्ष दिया जाता है। अगर दोस्तों मैं बायोफ्यूल की मैं बात करूं तो एक और अवार्ड होता है दोस्तों इसमें इंडिया ग्रीन एनर्जी अवार्ड में फील्ड ऑफ बायोफ्यूल अवार्ड, यानी कि इसके क्षेत्र में किस राज्य को दिया गया है, तो आपको ये भी ध्यान में रखना छत्तीसगढ़ राज्य को दिया गया है। अगर मैं बायोफ्यूल की बात करूं दोस्तों, अगर मैं दोस्तों बात करूं इसमें उत्कर्ष अच्छा ऊर्जा उपयोगकर्ता श्रेणी में, तो दोस्तों वो टीवीएस को मिला है। अगर इंग्लिश में बात करूं तो इसे कह देंगे आउटस्टैंडिंग रिन्यूएबल एनर्जी यूजर के तौर पर टीवीएस मोटर को चुना गया है। अगर मैं फील्ड ऑफ बायोफ्यूल की बात करूं तो दोस्तों इस फील्ड में किस राज्य को चुना गया, छत्तीसगढ़ राज्य को चुना गया है। आपको ये भी ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किसे जर्मन बुक ट्रेड के शांति पुरस्कार के लिए चुना गया है दोस्तों? आप फोटो देख सकते हैं, इनका नाम है सित्सी डगरम्बा, जिन्हें दोस्तों पीस प्राइज मिला है जर्मन बुक ट्रेड का, जो कि वर्ष 2021 के लिए है। तो याद रखिएगा, पूछा जा सकता है सिस्सी डिगरम्बा इनका नाम है। ये बेसिकली जिम्बाब्वे से बिलोंग करती हैं और हाल ही में इन्होंने दोस्तों पेन प्रिंटर प्राइज 2021 भी जीत लिया है। तो दो अवार्ड इन्होंने महत्वपूर्ण जीते हैं, एक तो पेन प्रिंटर प्राइज जीत रखा है और दोस्तों ये जर्मन बुक ट्रेड का पीस प्राइज भी इनने वर्ष 2021 का जीता है। तो दोस्तों पूछा जा सकता है, इनका नाम जरूर याद रखना, सिस्सी डिगरम्बा, जो कि जिम्बाब्वे से बिलोंग करते हैं। और दोस्तों जर्मन बुक ट्रेड 2020 का, अगर मैं 2020 की बात करूं तो इसका जो पीस प्राइज था, मैं कई बार बता चुका था, वो जीता था अमर्त्य सेन ने। वर्ष 2021 का जीता है सिस्सी डिगरम्बा ने, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सी के प्रहलाद पुरस्कार 2021 व्यक्तिगत नेतृत्व में किसे दिया गया? यानी कि अगर मैं बात करूं इंडिविजुअल की कैटेगरी में किसे दिया गया सी के प्रहलाद पुरस्कार 2021, तो दोस्तों ये मिला डगलस एम बेकर को, जो कि इको लैब के वर्तमान चेयरमैन है। और इन्हीं को ही दोस्तों कैटेगरी जो थी लीडरशिप बाय एन इंडिविजुअल, इसके लिए दोस्तों इन्हें पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पुरस्कार का नाम था सी के प्रहलाद अवार्ड 2021। अगर दोस्तों मैं कोलैबोरेटिव लीडरशिप की बात करूं, यानी कि समूह में जो लीडरशिप होती है उसे किसके लिए मिला है, तो दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट टीम को मिला है, जो कि सत्य नाडेला इसके चेयरमैन है, सीईओ हैं। और दोस्तों उसी के लिए अगर मैं बात करूं एक पर्सन की, तो दोस्तों कोलैबोरेटिव लीडरशिप में मिला है सत्य नाडेले को। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, पूछा जा सकता है एग्जाम में। और ये जो अवार्ड दिया जाता है कॉर्पोरेट इको फोरम के द्वारा दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसे वर्ष 2021 के प्रतिष्ठित सखारोव पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? तो दोस्तों ये मिला एलेक्सी नवालनी। किसे मिला दोस्तों? एलेक्सी नवालनी को मिला। इस पुरस्कार का नाम है सखारोव प्राइज 2021। और दोस्तों जो एलेक्सी नवालनी है ये एक रशियन पॉलिटिशियन है दोस्तों, जेल में भी कई बार बंद रहे हैं, जैसे काला धन और रशिया में जितनी भी दिक्कतें हैं उनका विरोध करते हैं दोस्तों, और अपोजिट पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करते हैं रशिया में दोस्तों, और इसी के लिए इन्हें सखारोव पुरस्कार से प्रदान किया गया है। और इसमें जो कैश प्राइस था वो पचास हज़ार यूरोज़ का था, इन्हें पचास हज़ार यूरोज़ दिए जाएंगे इस अवार्ड के तहत, सखारोव पुरस्कार 2021। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किसे वर्ष 2021 का प्रतिष्ठित अर्थ शॉट या इको साइंस इसे कहते हैं दोस्तों, या दोस्तों इको ऑस्कर इसे कहते हैं हम, अर्थ शॉट पुरस्कार। बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा जा सकता है आपसे। वैसे दोस्तों अर्थ शॉट पुरस्कार ये जो दिया जाता है ये Prince William Duke of Cambridge के द्वारा दिया जाता है। बेसिकली इस बार जो दिया गया है वो पांच लोगों को दिया गया है, जिसमें एक भारतीय भी शामिल है। और आपको ये भी ध्यान में रखना है दोस्तों, वो चार इंपॉर्टेंट नहीं है, केवल अपने भारतीय इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन्हीं के बारे में एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो दोस्तों इनका नाम है विद्युत मोहन, जो कि दिल्ली से बिलोंग करते हैं और इनकी एक टकाचार टेक्नोलॉजी है, इसके लिए इन्हें प्रतिष्ठित अर्थ शॉट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये भी आपको ध्यान में रखना है। पूछा जा सकता है दोस्तों, जो इको ऑस्कर है यानी कि पर्यावरण के क्षेत्र में जो ऑस्कर है दोस्तों, जिसे नाम दिया गया अर्थ शॉट प्राइज 2021, ये मिला है विद्युत मोहन को, ये दिल्ली से बिलोंग करते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, यूएसआईबीसी द्वारा किसे वर्ष 2021 का ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड दिया गया? तो दोस्तों ये दिया गया शिव नाडर और मल्लिका श्रीनिवासन। ये आपको ध्यान में रखना है। यूएसआईबीसी की फुल फॉर्म होती है यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल, जिसके द्वारा दोस्तों प्रतिवर्ष ये लीडरशिप का अवार्ड दिया जाता है। इस बार दिया गया शिव नाडर, आप फोटो देख सकते हैं, शिव नाडर हैं दोस्तों, एचसीएल टेक्नोलॉजी से बिलोंग करते हैं, और मलिक श्रीनिवासन को। ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं, लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 21 किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? तो दोस्तों ये मिला डॉक्टर साइरस पूनावाला को, जो कि सीरम इंस्टीट्यूट से बिलोंग करते हैं, और ये प्रतिवर्ष लोकमान्य तिलक ट्रस्ट के द्वारा ही दिया जाता है। इस बार जो दिया गया डॉक्टर साइरस पूनावाला को दिया गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, किस भारतीय को अर्थशास्त्र के लिए हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों ये मिला कौशिक बसु को। किस किसे मिला दोस्तों? कौशिक बसु को मिला। और दोस्तों ये जो अवार्ड दिया जाता है अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट फाउंडेशन के द्वारा ये प्रतिवर्ष दिया जाता है, और इस बार कौशिक बसु को ये प्रदान किया गया हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड। कई बार 2021 में जो पूछी गई करंट अफेयर है उसमें भी ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, जापान के प्रतिष्ठित फुकुओका पुरस्कार 2021 किसे दिया गया? तो दोस्तों ये मिला पालीगामी या पी साइनाथ इन्हें कहते हैं, पालागुमी पी की फुल फॉर्म है दोस्तों, और साइनाथ इनका सरनेम है। अगर मैं शॉर्टकट की बात करूं तो इन्हें कह देंगे हम पी साइनाथ। इन्हें दोस्तों जापान के प्रतिष्ठित फुकुओका पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। इनकी जो कैटेगरी थी वो grand prize of Fukuoka prize था, और ये जापान के द्वारा ही प्रतिवर्ष दिया जाता है। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, आइजनर पुरस्कार 2021 किसने जीता? तो दोस्तों ये जो जीत लिया है ये दोस्तों प्रेस्टिजियस आइजनर अवार्ड है, और ये जीता है आनंद राधाकृष्णन ने। ये आपको ध्यान में रखना है। ये दोस्तों पेंटर और आर्टिस्ट दोनों है, बेसिकली इंटीरियर डिजाइन बनाते हैं, और इसी के लिए इन्हें दोस्तों आइजनर अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया। इनका नाम है आनंद राधाकृष्णन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2021 किसने जीता? तो दोस्तों ये जो जीत लिया है इनका नाम है फुमजिले लाम्बो एगकुंगा और दोस्तों ये यूएसए बिलोंग करती हैं और इसे इस बार इन्हें ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। दोस्तों ये भी आपको ध्यान में रखना है। इस पुरस्कारों में दोस्तों एक और पुरस्कार दिया गया था प्रोग्रेस अवार्ड, ये मिला था जेनिफर कोलपास को, कंपेगन अवार्ड मिला था सत्ता शेरिफ को और चेंज मेकर अवार्ड मिला था फैरूज फैजा बीथर को, जो जो कि बांग्लादेशी हैं, बांग्लादेश से बिलोंग करते हैं दोस्तों, जो कि ये अवार्ड दिए जाते हैं Bill and Melinda Gate Foundation के द्वारा। इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट अवार्ड था वो था ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड, जो कि जीता फुमजिले प्लाम्बो एकंगोंगा ने, जो कि यूएसए से बिलोंग करती हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो दोस्तों ये सुपर थर्टी के हैं दोस्तों और इनका नाम है दोस्तों आनंद कुमार, सब जानते होंगे, बताने की मुझे जरूरत नहीं है दोस्तों। इन्हें हाल ही में स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, यूनेस्को किंग सेजोंग साक्षरता पुरस्कार 2021 किसे दिया गया? ये दोस्तों प्रेस्टिजियस पुरस्कार है यूनेस्को का, जिसका नाम है किंग सेजोंग लिटरेसी प्राइज 2021 और ये जो जीता है वो एनआईओएस के द्वारा जीता गया है। एनआईओएस की फुल फॉर्म क्या है? National Institute of Open Schooling. और दोस्तों एनआईओएस के करंटली चेयरपर्सन है वो है सरोज शर्मा और उन्होंने उन्हें उन्हीं को ही दोस्तों ये अवार्ड दिया गया यूनेस्को का किंग सेजोंग लिटरेसी प्राइज 21। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो दोस्तों ये जो सम्मानित किया गया ये ब्रिगेडियर एस बी सरस्वती को सम्मानित किया गया, जो कि कोरोना में नर्स की इंचार्ज रही थी, यानी कि हॉस्पिटल में जो नर्स होती है उनकी इंचार्ज बनी हुई थी। और दोस्तों इन्होंने काफ़ी कोरोना में काफ़ी मदद की दोस्तों, जो पेशेंट हैं और नर्सों की भी मदद की दोस्तों काफ़ी हद तक। इनका नाम है ब्रिगेडियर एस बी सरस्वती। इसी के लिए इन्हें नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2020 से चुना गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अफ्रीका खाद्य पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ये जो सम्मानित हुई है संस्था, इसका नाम है इक्रीसेट। क्या नाम है दोस्तों? इक्रीसेट नाम है दोस्तों। इक्रीसेट की फुल फॉर्म है International Crop Research Institute for the Semi Arid Tropics, जिसका मुख्यालय स्थित है हैदराबाद के पाटन चेरुवु में। और दोस्तों इंडिया को मिला है, इंडिया के इंटरनेशनल क्रॉप रिसर्च टीम को मिला है, इसलिए ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अफ्रीका खाद्य पुरस्कार मिला इक्रीसेट को, जिसका मुख्यालय स्थित है हैदराबाद के पाटन चेरुवु में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, Miss Diva Miss Universe India 2021 का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों ये जीत लिया हरनाज संधू ने, जो कि चंडीगढ़ से बिलोंग करती हैं और इन्हीं को Miss Diva Miss Universe India 2021 का खिताब दिया गया। ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसमें एक और अवार्ड था जिसका नाम था मिस डीवा सुपर नेशनल 2021, ये चुना गया रितिका खतानी को, जो कि पुणे से बिलोंग करती हैं। और दोस्तों ये जो एक और प्रतियोगिता होगी ग्लोबल मिस यूनिवर्स की, वो इसराइल होस्ट करेगा दिसंबर 2000 इस सत्र के लास्ट में, यानी कि दिसंबर 2021 में। उसमें दोस्तों हरनाज संधू आपको देखने को मिलेंगी दोस्तों, और इसमें भी कंपटीशन में भी हरनाज संधू भाग लेंगी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Yamin Hazarika women of substance award 2021 से सम्मानित किया गया, किसे सम्मानित किया गया? तो दोस्तों ये जो चुना गया नमिता गोखले को चुना गया, जो कि पेशे से एक राइटर है, और इन्हीं को ही दोस्तों Yamin Hazarika women of substance award 2021 से चुना गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपसे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, यूएनडब्ल्यूटीओ पुरस्कार के लिए सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव श्रेणी के लिए किसे नामांकित किया गया है? तो दोस्तों यूएनडब्ल्यूटीओ का ये एक वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का ये पुरस्कार होता है दोस्तों। बेस्ट टूरिज्म विलेज की कैटेगरी में किसे चुना गया है? तो दोस्तों ये चुना गया है लाड़पुरा खास गांव, ये स्थित है दोस्तों मध्य प्रदेश में, और इसे सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव की श्रेणी के लिए नामांकित किया गया। बहुत बड़ी बात होती है दोस्तों कि भारत का कोई गांव एक सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव की श्रेणी में सेलेक्टेड हुआ है और इसे अवार्ड मिलने के भी पूरे पूरे चांसेस हैं। याद रखिएगा नाम लाड़पुरा खास गांव इसका नाम है, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? कई बार मैं आपको बता चुका हूं, 16 अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे मनाया जाता है और उसी दिन ये अवार्ड इन्हें दिया गया। इनका नाम है डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिलिस्टेट और भारतीय मूल से बिलोंग करती हैं दोस्तों, और इन्हें दो लाख पचास हज़ार की अमेरिकी डॉलर की पुरस्कार राशि भी दी जाएगी। नाम है इनका डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिलिस्टेट। हाल ही में इन्होंने विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 दिया गया। अगले वीडियो के साथ एक बार फिर मैं हाजिर हूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।